नमस्कार, स्टेट लाइव में आपका स्वागत है। मैं हूं माधवी पांडे आपके साथ। सबसे पहले बात करेंगे झारखंड की। गिरिडीह जिले के डुमरी विधानसभा सीट से इंडिया गठबंधन समर्थित झारखंड मुक्ति मोर्चा की उम्मीदवार झारखंड सरकार की मंत्री बेबी देवी ने डुमरी के अनुमंडल कार्यालय में निर्वाचन पदाधिकारी के सामने अपना नामांकन दाखिल कर दिया है, जिसके बाद डुमरी स्थित KB high school मैदान में विशाल जनसभा का आयोजन किया गया, जहां मुख्य अतिथि के रूप में झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का आगमन हुआ। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सभा को संबोधित करते हुए बेबी देवी के पक्ष में वोट देने की अपील की। CM सोरेन ने कहा कि इस डुमरी विधानसभा के चुनावी मैदान में बहुत से लोग हैं जो इनको लकड़बग्घों की तरह नोचने में लगे हुए हैं, लेकिन ये जगन्नाथ महतो का क्षेत्र है, उनकी परिवार की रक्षा हमने की है और ध्यान रखिएगा, क्षेत्र में मंत्री बेबी देवी जी की रक्षा आपको करनी है और इनको डुमरी विधानसभा का चुनाव जिताना है।
महिला विकास का मंत्री, महिला बाल विकास का मंत्री। आज हम यहाँ बैठे महिला दीदियों से हम पूछना चाहते हैं, इन्होंने इस राज्य की महिलाओं को अपने पैर पर खड़ा होने के लिए उनको मैया सम्मान योजना आप लोग को दिया है। आप लोग को मुख्यमंत्री मैया योजना पसंद आया है कि नहीं आया? बोले, जोर से बोलिए। कितना बार आया? 3 बार आया। और अभी दिवाली और छठ है, इसमें भी अभी 1000 अभी आपको मिलने वाला है। और हमने ये संकल्प लिया है और इन्होंने उस विषय को हमारे समक्ष रखा है कि हमें और महिलाओं को मजबूत करना है, क्योंकि आज के दिन में भी गांव देहात में लोग महाजनों से कर्जा लेने लगते हैं, 1000, 5000, 10,000, वो भी चुकता करते करते ऊपर कर जाता है।
झारखंड मुक्ति मोर्चा ने चुनाव आयोग को चेतावनी देते हुए मांग की है कि गढ़वा विधानसभा सीट से भाजपा के आधिकारिक उम्मीदवार सत्येंद्रनाथ तिवारी की उम्मीदवारी 24 घंटे के अंदर रद्द की जाए। अगर ऐसा नहीं हुआ तो झारखंड मुक्ति मोर्चा कानून का सहारा लेगा। झारखंड मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य और केंद्रीय प्रवक्ता मनोज पांडे ने प्रेस वार्ता में कहा कि चुनाव आयोग बराबरी का मौका देने की बात जरूर करता है, लेकिन ऐसा होता नहीं दिख रहा है।
ऐसे में यह शब्द अब मजाक का विषय बन गया है। झामुमो के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा कि गढ़वा विधानसभा क्षेत्र से भाजपा के अधिकृत प्रत्याशी द्वारा जो पर्चा दाखिल किया गया है उसका एक महत्वपूर्ण अंग होता है शपथ पत्र यानी फॉर्म 26। इसमें एक भी कॉलम छोड़ना नहीं होता है। इसका एक अहम हिस्सा होता है नो ड्यू सर्टिफिकेट। लेकिन पिछले 10 वर्षों से रांची के HEC Dhurwa स्थित जिस सरकारी आवास में सत्येंद्रनाथ तिवारी 2019 तक रहे, उन्होंने अपने नामांकन हलफनामे में उस सरकारी आवास के लिए कोई नो ड्यू सर्टिफिकेट नहीं दिया है। सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा कि झामुमो के अधिकृत प्रत्याशी और उनके एजेंट ने इसकी शिकायत चुनाव आयोग से की और सत्येंद्रनाथ तिवारी का नामांकन रद्द करने की मांग की, लेकिन लिखित शिकायत के बाद भी रिटर्निंग ऑफिसर ने कोई संज्ञान नहीं लिया। झामुमो नेता ने कहा कि हमारे सोर्स बताते हैं कि भारत निर्वाचन आयोग के एक अधिकारी ने स्पष्ट रूप से कहा है कि यदि नामांकन भाजपा प्रत्याशी का है तो उसे खारिज नहीं करना है और यदि विपक्षी दलों का है तो दूरबीन लगाकर उनके नामांकन पत्रों में खामियां ढूंढी जाए। झामुमो नेता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा कि परिस्थितियां बताती हैं कि भाजपा हताश और मुद्दा विहीन हो गई है और अब उनके पास साजिश का ही सहारा है। गढ़वा विधायक और झारखंड सरकार के मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर ने अपने 5 वर्षों के विकास कार्यों का लेखा जोखा अंकित विकास पुस्तिका का विमोचन किया। मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर ने अपने आवास पर पार्टी के अन्य पदाधिकारियों एवं कार्यकर्ताओं के साथ इस विकास पुस्तिका का विमोचन किया। इस विकास पुस्तिका में मंत्री के पिछले 5 वर्षों के कार्यकाल में किए गए विकास कार्यों को दर्शाया गया है। मौके पर विधायक मिथिलेश कुमार ठाकुर ने कहा कि यह विकास पुस्तिका जनता का हक अधिकार लूटने वालों के लिए आईना है। उन्होंने कहा कि एक जनप्रतिनिधि यदि दृढ़ इच्छा शक्ति के साथ अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन करे, सरकार यदि जनता के प्रति समर्पित रहे, तब ऐसी पुस्तिका बनती है। विधायक ने कहा कि इस विकास पुस्तिका में मेरे 5 वर्षों के विकास कार्यों का लेखा जोखा प्रस्तुत है। जनता को फिर से अपना निर्णय सुनाना है और परिणाम देना है। अपने जनप्रतिनिधि के किए कार्यों का मजदूरी जनता को देनी है। उन्होंने कहा कि प्रत्येक पंचायत के सभी गांव एवं घरों में अपने विकास कार्यों को बताएंगे कि हमने पिछले 5 वर्षों में क्या किया है। विधायक ने कहा कि गढ़वा विधानसभा एवं गढ़वा जिला पहले निःशक्त कहलाता था। यह जिला विकास कार्यों से कोसों दूर था। यहाँ बिजली, पानी, शिक्षा, चिकित्सा, सिंचाई, पर्यटन, धार्मिक, खेल आदि किसी भी क्षेत्र में कोई कार्य नहीं हुआ था।
लेकिन आज पूरे गढ़वा में हर क्षेत्र में चौतरफा विकास हुआ है। उन्होंने कहा कि सभी लोग इस विकास पुस्तिका को जरूर पढ़ें और आगामी 13 नवंबर को होने वाले चुनाव में इस पुस्तिका पर विचार कर अपना मतदान करें। झारखंड में चुनावी पारा तेजी से चढ़ता जा रहा है। बड़े नेताओं के साथ साथ कार्यकर्ता भी बागी होकर एक पार्टी से दूसरी पार्टी में शामिल हो रहे हैं। आपको बता दें कि आजसू के केंद्रीय सचिव संतोष महतो ने आजसू का दामन छोड़ निर्दलीय चुनाव लड़ने का निर्णय लिया है। संतोष महतो ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इस बात की पुष्टि की। संतोष महतो 2005 में आजसू के बैनर तले पहली बार चुनाव लड़े थे। संतोष महतो ने कहा कि बेरमो विधानसभा सीट से टिकट नहीं मिलने के कारण निर्दलीय चुनाव लड़ने का निर्णय लिया गया है। साथ ही उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा कि मुझे किसी से कोई गिला शिकवा नहीं है, अभाव में निर्णय लिया गया है, लेकिन स्वभाव और एक विजन के साथ चुनावी मैदान में उतरूंगा। बेरमो विधानसभा को मॉडल विधानसभा बनाऊंगा। बोकारो विधानसभा से बहुजन समाज पार्टी के राजेश महतो और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार जसवीर सिंह ने अपना नामांकन दाखिल किया है। चास अनुमंडल कार्यालय स्थित अनुमंडल पदाधिकारी के समक्ष नेताओं ने पर्चा दाखिल कर अपनी जीत का दावा किया है और बोकारो में बदलाव की बात कही है। मंगलवार नामांकन का आखिरी दिन है। ऐसे में जिस तरह से नामांकन नेताओं के द्वारा किया जा रहा है, ऐसे में बोकारो विधानसभा की लड़ाई भी दिलचस्प होती जा रही है। इंडिया गठबंधन ने बोकारो विधानसभा से कांग्रेस प्रत्याशी श्वेता सिंह का नाम सोमवार देर रात अनाउंस किया। श्वेता सिंह के नामांकन में पहुंचे झारखंड कांग्रेस के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर से हमारे संवाददाता नीरज सिंह ने खास बातचीत की। बातचीत में राजेश ठाकुर ने पूरे झारखंड सहित बोकारो जिले के सभी सीटों पर जीत दर्ज करने की बात कही। वहीं इरफान अंसारी और सीता सोरेन के विवाद पर भी बात की।
विधानसभा चुनाव के आगाज के बाद आज जो है दूसरे चरण के नामांकन की अंतिम तिथि है और इस वक्त हमारे साथ हैं कांग्रेस के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर जी। अगर हम बात करें तो आज ये पहुंचे हैं कांग्रेस की जो प्रत्याशी है उनके नामांकन में, जो चास का अनुमंडल कार्यालय है वहां पे। हालांकि कांग्रेस ने बोकारो के टिकट का अनाउंस करने में काफ़ी देर कर दी, देर रात जो है टिकट का अनाउंस हुआ और आज जो है नॉमिनेशन करा रही हैं श्वेता सिंह जी। हम सीधा जुड़ते हैं और जानते हैं कि आखिर टिकट में इतना देर क्यों हुआ। राजेश ठाकुर जी, बोकारो और धनबाद के टिकट अनाउंसमेंट में तो देर क्यों हो, जबकि श्वेता सिंह का नाम बहुत पहले से आ रहा था।
नहीं, देखिए, सिर्फ श्वेता सिंह जी का नाम नहीं आ रहा था, 27 लोगों का नाम आ रहा था।
धनबाद में कम से कम 35 उम्मीदवार थे और निश्चित रूप से कोई भी उम्मीदवार अगर कोई उम्मीदवारी करता है तो उस पर गहन रूप से चर्चा होती है और वो चर्चा का क्रम चलता रहा और लगातार बातचीत होती रही। फिर अंत में एक निर्णय पर हम पहुंचते हैं कि ये उम्मीदवार सबसे सशक्त उम्मीदवार होगा और उस निमित्त हम लोग उम्मीदवारी तय करते हैं और अनाउंसमेंट करते हैं। और चुनाव आयोग ने भी जो अंतिम तिथि रखी हुई है 29 तारीख की रखी हुई है, तो इसका मतलब सीधा है कि 29 से पहले नॉमिनेशन होना चाहिए। अगर ये कहा तो कहाँ गलत किया? अगर CM से कोई रिजेक्ट कर दिया हुआ आदमी भारतीय जनता पार्टी में जा रहा है, बेटा बाप दोनों, और ऐसे कई हमारे यहाँ के रिजेक्टेड लोग उसमें गए, तो उसमें कहने का मतलब कुछ और था और भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने ठेका लिया हुआ है कि कैसे आदिवासियों को अपमानित करना है, कैसे आदिवासियों को जेल भेजना है, कैसे सत्ता के शिखर पर हैं उनको नीचा दिखाना है। वही काम कर रहे हैं। हमारे मित्र थे दुर्गा सोरेन, और दुर्गा सोरेन की पत्नी के साथ कोई दुर्व्यवहार करेगा वो हम बर्दाश्त करने वाले लोग नहीं हैं और ये भारतीय जनता पार्टी के लोग कर रहे हैं और सिर्फ चुनावी फायदे के लिए कर रहे हैं, वरना उनके बारे में कभी कुछ नहीं कहा गया है। उनका हम लोग पूरा सम्मान करते हैं, सब लोग जानते हैं। तो हम समझते हैं इस तरह की हल्की राजनीति, घटिया राजनीति और इस तरह से जो माहौल को दूषित किया जा रहा है, मैं समझता हूँ ये नहीं होना चाहिए।
देखिए, ये थे हमारे साथ राजेश ठाकुर जी, कांग्रेस के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष, जिन्होंने साफ तौर पे कहा कि जो सीता सोरेन का मसला था, इरफान अंसारी का, उसको लेकर जो है भाजपा एक मुद्दा बना रही है। हालांकि यहाँ की अगर हम बात करें तो बोकारो जिले की अगर बात करें तो उन्होंने चारों बोकारो जिले की जो 4 सीटें हैं उसको इन्होंने कहा कि पूर्ण रूप से हम जो है चुनाव में इसे चारों सीट जीत कर जो है हम लोग जो इंडिया गठबंधन है उसे खाते में देने का काम करेंगे। सहयोगी अंकुश के साथ मैं नीरज, APN Bokaro.
Jharkhand में चुनावी माहौल के बीच ईडी की कार्यवाही से उस वक्त हड़कंप मच गया जब रांची में आईएएस अधिकारी विनय कुमार चौबे और उत्पाद विभाग के संयुक्त सचिव गजेंद्र सिंह समेत उनके कई अन्य करीबी रिश्तेदार के ठिकानों पर ईडी ने छापेमारी की। उन पर आरोप है कि उन्होंने साजिश के तहत झारखंड की आबकारी नीति में फेरबदल किया है। इसके बाद राज्य में देशी और विदेशी शराब का टेंडर भी सिंडिकेट के लोगों को दिलवाया और झारखंड में बिना हिसाब की डुप्लीकेट होलोग्राम लगी देशी शराब की बिक्री की गई। दरअसल साल 2019 से साल 2022 के बीच छत्तीसगढ़ में हुए शराब घोटाले की जांच ईडी कर रही है। जांच के चलते ही ईडी को यह पता लगा कि छत्तीसगढ़ की तत्कालीन भूपेश बघेल सरकार के कार्यकाल में एक IAS अधिकारी, आबकारी विभाग के वरीय अधिकारियों और कारोबारी ने अवैध सिंडिकेट के जरिए घोटाला किया था। उन्हीं पर आरोप है कि साल 2019 से साल 2022 तक सरकारी शराब की दुकानों से अवैध शराब को डुप्लीकेट होलोग्राम लगाकर बेचा गया, जिससे सरकार को करोड़ों रुपए के राजस्व का नुकसान हुआ। बताते चले कि ईडी ने पहले भी शराब घोटाला मामले में झारखंड के 7 जिलों और पश्चिम बंगाल के 2 जिलों सहित कुल 33 स्थानों पर छापेमारी की थी। उस समय वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव के पुत्र रोहित उरांव और शराब व्यापारी योगेंद्र तिवारी, साथ ही शेल कंपनियों के संचालक भी जांच के दायरे में आए थे। बाद में योगेंद्र तिवारी को गिरफ्तार किया गया और उनके खिलाफ ईडी ने आरोप पत्र भी प्रस्तुत किया, जिसमें उन्होंने बालू और भूमि व्यापार की आय को शराब के कारोबार में लगाने का उल्लेख किया था। लोहरदगा में बड़ा हादसा हो गया है। यहां 4 बच्चे कोयल नदी में नहाने गए थे। इस दौरान 3 बच्चे नदी के गहरे पानी और बालू में फंसकर डूब गए। बच्चों की तलाश में स्थानीय गोताखोर जुटे हुए हैं। घटना सेन्हा थाना क्षेत्र के नंदगांव कोयल नदी की है। डूबने वाले बच्चे 11वीं के छात्र हैं। चारों छात्र स्कूटी से कोयल नदी में पहुंचे थे। बताया जा रहा है कि जब चारों बच्चे स्कूल पहुंचे तब तक स्कूल का गेट बंद हो चुका था और एंट्री नहीं मिली, जिसके बाद ये लोग स्कूटी से कोयल नदी में नहाने चले गए और हादसे का शिकार हो गए। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक कड़े मार्ग स्थित संकल्प में आयोजित कार्यक्रम में बाढ़ प्रभावित 1,52,000 किसानों को DBT यानी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के द्वारा सीधे उनके खाते में कुल 101 करोड़ रुपए की राशि को ट्रांसफर किया। सितंबर महीने में हुई बारिश और गंगा, कोसी, गंडक, बागमती तथा अन्य नदियों के जलस्तर में हुई वृद्धि के फलस्वरूप आई बाढ़ के कारण हुई फसल क्षति का प्रतिवेदन सभी प्रभावित जिलों से प्राप्त करने के बाद कृषि इनपुट अनुदान योजना के अंतर्गत प्रभावित किसानों को क्षतिपूर्ति की राशि राज्य सरकार द्वारा दी जा रही है। आज के कार्यक्रम में यह राशि प्रथम चरण के लिए वितरित की गई है। अन्य प्राप्त आवेदनों का सत्यापन कर बाकी प्रभावित किसानों को भी राशि जल्द ही वितरित की जाएगी। कार्यक्रम के दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों के लोगों को राज्य सरकार हर संभव सहायता उपलब्ध कराती है। हम लोग आपदा पीड़ितों की सहायता के लिए लगातार तत्पर रहते हैं। आज प्रथम चरण में आई बाढ़ से प्रभावित किसानों के खाते में राशि अंतरित की गई है। शेष प्रभावित किसानों के खाते में राशि यथाशीघ्र अंतरित की जाएगी। कार्यक्रम में मुख्यमंत्री को कृषि विभाग के सचिव श्री संजय कुमार अग्रवाल ने हरित पौधा भेंट कर स्वागत किया।
बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने आज एक अड़े मार्ग से रबी महाअभियान 2024 से 25 का शुभारंभ किया। इस अवसर पर किसान जागरूकता वाहनों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। कार्यक्रम के दौरान 4 कृषि ज्ञान वाहन और 18 किसान जागरूकता वाहनों को रवाना किया गया। रबी 2024 की सफलता के लिए रबी महाअभियान की शुरुआत की जा रही है। इस महाअभियान में किसानों को रबी मौसम से संबंधित कृषि विभाग द्वारा संचालित योजनाओं की जानकारी दी जाएगी। साथ ही फसल अवशेष प्रबंधन और खेतों में फसल अवशेष को जलाने से मिट्टी एवं पर्यावरण के होने वाले नुकसान के प्रति जागरूकता भी फैलाई जाएगी। किसानों को रबी फसलों की तकनीकी जानकारी, जैविक खेती को प्रोत्साहन, मौसम के अनुकूल कृषि कार्यक्रम और फसल विविधीकरण से संबंधित जानकारी भी दी जाएगी। किसानों को चतुर्थ कृषि रोड मैप के विभिन्न आयामों की भी जानकारी दी जाएगी। कार्यक्रम के दौरान कृषि विभाग के सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने मुख्यमंत्री को हरित पौधा भेंट कर स्वागत किया है। बिहार की राजधानी पटना में मेट्रो टनल निर्माण के दौरान एक बड़ा हादसा हो गया। मेट्रो टनल के निर्माण के दौरान मिट्टी उठाने वाली मशीन का ब्रेक फेल हो गया, जिसमें 2 मजदूरों की मौत हो गई। गाड़ी की चपेट में आए मजदूरों के शव कई टुकड़ों में बट गए। पटना यूनिवर्सिटी के पास जमीन से 60 फीट नीचे टनल का काम चल रहा है। इसी दौरान सोमवार देर रात ये हादसा हो गया। मजदूरों ने बताया कि हादसे के वक्त टनल में 25 से ज्यादा लोग काम कर रहे थे। अचानक मशीन का ब्रेक फेल हो गया और वह काम कर रहे मजदूरों पर गिर गई। मौके पर मौजूद लोगों ने बताया कि घटना के बाद अफरा तफरी मच गई। मजदूर जान बचाने के लिए इधर उधर भागने लगे। टनल में काम कर रहे इंजीनियर और दूसरे कर्मचारी भी बाहर निकल गए। फिलहाल काम बंद कर दिया गया है। घटना के बाद मेट्रो के कई पदाधिकारी मौके से फरार हो गए। मजदूरों ने हंगामा भी किया। वहीं बताया जा रहा है कि निर्माणाधीन पटना यूनिवर्सिटी मेट्रो स्टेशन के करीब 60 फीट नीचे टनल में मिट्टी हटाकर ट्रैक बिछाने का काम चल रहा था। ट्रैक पर मिट्टी हटाने की मशीन चल रही थी। करीब 24 से 25 लोग इस दौरान ट्रैक पर काम कर रहे थे। तभी मिट्टी हटाने वाली मशीन का ब्रेक फेल हो गया और वो सभी लोगों को कुचलते हुए आगे बढ़ी। इसमें एक मजदूर की मौत हो गई है, वहीं दूसरे ने इलाज के दौरान दम तोड़ दिया। इस हादसे में 5 से ज्यादा लोग घायल हो गए हैं।
अब बात करेंगे छत्तीसगढ़ की। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने आज अपने निवास कार्यालय में आरोग्य के देवता भगवान धन्वंतरी की पूजा अर्चना कर प्रदेशवासियों के निरोगी और सुखमय जीवन की कामना की। उन्होंने प्रदेशवासियों को धनतेरस पर्व की बधाई और शुभकामनाएं दी। इस मौके पर CM साय ने कहा कि समृद्धि और ऐश्वर्य के लिए धन के देवता कुबेर और आरोग्य के लिए भगवान धन्वंतरी की पूजा की जाती है। उन्होंने कहा कि दीपावली का पर्व सभी के लिए सुख समृद्धि लेकर आए और भगवान धन्वंतरी सभी को आरोग्य प्रदान करे। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने आज राजधानी रायपुर के तेलीबांधा तालाब में राजधानी वासियों के साथ राष्ट्र की एकता अखंडता के लिए दौड़ लगाई। इस मौके पर उन्होंने कहा कि सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती के अवसर पर आयोजित रन फॉर यूनिटी हम सभी को एकजुट होकर आगे बढ़ने की प्रेरणा देती है। मुख्यमंत्री ने इस दौरान एकता दौड़ को झंडी दिखाकर रवाना किया। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने रन फॉर यूनिटी कार्यक्रम में लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल का पुण्य स्मरण करते हुए अपने संबोधन की शुरुआत की। उन्होंने कहा कि ब्रिटिश शासन के दौरान सरदार पटेल ने अंग्रेजों के खिलाफ कई बड़े आंदोलन का नेतृत्व किया। स्वतंत्रता के बाद उन्हीं के प्रयासों से रियासत को एक अलग अलग रियासतों को एक करके उन्हें स्वतंत्र भारत में शामिल किया गया। CM साय ने कहा कि सरदार पटेल ने भारत की अखंडता अक्षुण्ण बनाए रखने के लिए अपना जीवन समर्पित किया। उन्होंने कहा कि रन फॉर यूनिटी सभी लोगों को एकजुट होकर आगे बढ़ने की प्रेरणा देती है। भारतीय जनता पार्टी ने रायपुर दक्षिण विधानसभा उपचुनाव में भाजपा प्रत्याशी सुनील सोनी को लेकर वायरल किए गए फेक वीडियो और इस पर कांग्रेस संचार प्रमुख सुनील आनंद शुक्ला द्वारा दिए गए बयान पर अपनी कड़ी नाराजगी जताई है। भाजपा के एक प्रतिनिधिमंडल ने सोमवार को भाजपा मुख्य प्रवक्ता एवं विधायक एवं रायपुर दक्षिण विधानसभा उपचुनाव के प्रदेश संयोजक और भाजपा प्रदेश उपाध्यक्ष शिवरतन शर्मा, अजय चंद्राकर, धर्मलाल कौशिक के नेतृत्व में फर्जी वीडियो की शिकायत करके सिविल लाइन थाना में एफआईआर दर्ज कराई है। भाजपा प्रतिनिधि मंडल ने पुलिस को सौंपे अपने पत्र में कहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के मीडिया प्रमुख सुशील आनंद शुक्ला ने कांग्रेस के अधिकृत मीडिया ग्रुप में एक वीडियो जारी किया है। साथ ही उनके द्वारा जारी किए गए पोस्ट पर वीडियो जारी कर प्रत्याशी सुनील कुमार सोनी के विरुद्ध भ्रामक टिप्पणी की गई है। वीडियो में भाजपा प्रत्याशी सुनील कुमार सोनी को एक बुजुर्ग मुस्लिम व्यक्ति से गले मिलते और उसके गालों को चूमते हुए दिखाया गया है। यह वीडियो रायपुर दक्षिण के मतदाताओं को भ्रमित करने के उद्देश्य से वीडियो में काट-छाट करके मीडिया को जारी किया गया, जिससे भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी की छवि खराब हो। ऐसा कर भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी के चरित्र पर भी गलत प्रभाव डालने की कोशिश की गई है। पत्र में कहा गया है कि सुशील आनंद शुक्ला के द्वारा किया गया यह कृत्य IT act के अंतर्गत अपराध की श्रेणी में आता है, जो कि गंभीर प्रकृति का अपराध है। इसलिए शुक्ला के विरुद्ध प्रथम सूचना पत्र दर्ज कर उन्हें त्वरित कार्रवाई की जानी चाहिए। इस बुलेटिन में इतना ही। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।